हेलो, गुड आफ्टरनून। आज हम करते हैं बेटा stereochemistry of S N one and S N two mechanism. तो स्टीरियो केमिस्ट्री करने से पहले सम बेसिक कंसेप्ट है बेटा ऑप्टिकल आइसोमरिज्म के बारे में। तो हम पहले ये करेंगे कि ऑप्टिकल आइसोमरिज्म प्लेन पोलराइज क्या है ये। तो देखो क्या होता है, ये हमारे पास एक ऑर्डिनरी लाइट है, ठीक है, ऑल डायरेक्शंस में। जब इस ऑर्डिनरी लाइट को हम किसी निकल प्रिज्म में या ऑप्टिकल एक्टिव सब्सटेंसेस के अंदर से पास करते हैं तो ये लाइट जो है प्लेन पोलराइज लाइट हो जाती है। मतलब इसके बाद यहाँ से पास करने के बाद which vibrates only one directions, एक डायरेक्शंस में मूव करती है और उसको हम बोलते हैं plane polarised light, plane polarised light. And the substance which rotate the plane polarized light is called optically active substance. जो सब्सटेंस इस लाइट ऑर्डिनरी लाइट को रोटेट करते हैं, इस प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करते हैं, उनको हम बोलते हैं optical active, optical active substance. ठीक है। अब <clears throat> ये लाइट को रोटेट कैसे करेंगे बेटा, या तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करेंगे या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करेंगे। मतलब राइट साइड में करेंगे, क्लॉकवाइज करेंगे तो हम इसको बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी, और लेफ्ट साइड में करेंगे तो इनको हम बोलते हैं लीवो रोटेटरी। और ये जो पोलराइज है जिसमें से जो हम बोलते हैं ऑप्टिकल सब्सटेंस जो लाइट को प्लेन पोलराइज करते हैं बेटा, ये कायरल सब्सटेंस होते हैं। कायरल सब्सटेंस के प्रेजेंट होने के कारण होता है। अब आता है ये कायरल क्या है, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कायरल। कायरल क्या होते हैं? The molecule that is not superimposable, not superimposable on mirror image, on mirror image. For example two butanol, जैसे एग्जांपल है बेटा आपके पास C two H five C H C H three और ये ओ एच, टू ब्यूटेनॉल है। <clears throat> अगर हम यहाँ पर मिरर रखें तो क्या होगा, ये सी एच थ्री इस साइड में आएगा, जब हम इसकी मिरर इमेज देखें बेटा तो ये सी टू एच फाइव यहाँ जाएगा और ये ओ एच यहाँ लगेगा।
कायरल एटम की सबसे बड़ी पहचान है कि इसमें ये जितने भी जो ग्रुप लगे होते हैं बेटा, ये सारे के सारे डिफरेंट ग्रुप होते हैं। डिफरेंट ग्रुप होने की वजह से ये मिरर इमेज जो है वो सुपर इम्पोजेबल नहीं होती है। सुपर इम्पोजेबल नहीं होती है मतलब जैसे ये हैंड है, इसके ऊपर मैं ऐसे रखूँ तो ये दोनों कभी इम्पोज नहीं होंगे। इस इमेज को हम बोलते हैं सुपर इम्पोजेबल। और ये किसमें आती है बेटा? ये कायरलिटी में आती है। और एग्जाम्पल है इसकी, और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल करते हैं बेटा, कोई भी कंपाउंड जैसे ले लो आप, एक ग्रुप आपने सी ओ एच लगा दिया, यहाँ ये सी है, ये आपका सी एच थ्री, ये आपका एच है, और यहाँ मान लो एक और कंपाउंड जैसे ले लो आपने ग्रुप लगा दिया N S two, mirror image है, क्या बनेगी सी ओ एच। अब ये जो सी एच थ्री था ये इस साइड में आएगा, एन एच टू ग्रुप जो है वो आप, आपका बेटा इस साइड में होगा और ये एच होगा। तो ओवरऑल बोलने का मतलब क्या हुआ, जो कायरल एटम है ये non super imposable mirror image होती है इनकी। और दूसरे जो आप, आपके प्रेजेंट है बेटा, दूसरे जो होते हैं उनको हम बोलते हैं अकायरल। अकायरल, अब ये अकायरल कौन से होते हैं? Which has super imposable mirror, mirror images, जिनकी मिरर इमेज जो है वो सुपर इम्पोज होती है। जैसे एग्जांपल है टू प्रोपेनॉल, जैसे C H three group O H, mirror image, C H three यहाँ आएगा, ये एच है बेटा, ये सी एच थ्री और ये ओ एच। अब जब हम इस इमेज को उठा करके इस इमेज के ऊपर रखेंगे तो ये सुपर इम्पोज करेगी। जैसे फॉर एग्जांपल ये है और इसके ऊपर हमने ये फिंगर रख दी, ये सुपर इम्पोज कर जाएँगे। तो अकायरल एटम है बेटा, ये super imposable mirror image form करते हैं। और जो कायरल हैं ये non super imposable mirror image form करते हैं। ये था आपका बेटा कायरल, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कायरलिटी। जैसे और एग्जांपल है, कोई भी ग्रुप है आपके, एच है, सी है, ये एच प्रेजेंट है बेटा, एच यहाँ पे है, एच यहाँ पे है। अब इनको जिस मर्जी तरीके से आप इमेज बना लो बेटा, ये सारी इमेज जो है वो एक दूसरे पे सुपर इम्पोज करेगी, क्योंकि सारे ग्रुप जो हैं वो लगभग सेम हैं। इसमें क्या कंडीशन है बेटा अकायरल में, कोई दो ग्रुप, कोई दो ग्रुप सेम हो जाएं या सारे के सारे ग्रुप सेम हों, ये अकायरल आते हैं, इनको अकायरल बोलते हैं। जैसे एग्जांपल है कायरलिटी की, और भी है two chlorobutane, C H three C H, ये इसका हम सेंटर मानते हैं, C H two C H three, ये सी एल, टू क्लोरोब्यूटेन, ये एग्जांपल है बेटा कायरल की, ठीक है। टू ब्रोमोप्रोपेनोइक एसिड, आप क्या देख रहे हैं इस कायरलिटी में, यहाँ पर कायरलिटी में क्या देख रहे हो, सी एच थ्री है, C H three C C H two है और सी एल ग्रुप है, ये सारे के सारे अलग अलग डिफरेंट पोजीशन के ऊपर लगे हैं। तो ये सारे के सारे आपके कायरल आते हैं। और एक और कायरलिटी की आपकी एक एग्जांपल आती है बेटा कि जैसे मान लो ये पहले तो अब हम इसको लिखेंगे बेटा, ये कैसे है, ये यहाँ पर सेंटर है, मान लो ये हमने क्या किया, ये सी आपका जो है ये सी सेंटर है, यहाँ पर ये ग्रुप जो है बेटा ये C H three group attach है, और यहाँ पर एक कार्बन ये एक ये, मतलब C H two C H three, और यहाँ सी एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है, तो ये भी आपका आता है C H two C H three, और यहाँ कार्बन वन और ये आएगा हाइड्रोजन। तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर ये दो ग्रुप जो हैं वो बिल्कुल सेम है, it means it is achiral. ठीक है, ये थी आपकी कायरलिटी और कायरल में। अब इसके बाद आता है इस कायरल और अकायरल में हम Enantiomers कैसे ढूंढते हैं। और मैंने आपको बताया था कि जो सब्सटेंस प्लेन पोलराइज लाइट को <clears throat> रोटेट करते हैं, ये प्लेन पोलराइज लाइट है बेटा ये, और मान लो ये आपके पास कोई सोल्यूशन है, ठीक है, ये क्या करेगा, ये इस प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करेगा, और उसकी जो रोटेशन है बेटा ये दो तरीके से होगी, या तो राइट साइड और या तो लेफ्ट साइड, या तो राइट रोटेट करेगा या फिर लेफ्ट रोटेट करेगा। ठीक है, अगर तो ये राइट में राइट साइड में रोटेट करेगा तो इसको हम लिखते हैं डी के साथ, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, और अगर ये लेफ्ट साइड में रोटेट करेगा तो बेटा इसको हम लिखते हैं एल से लीवो रोटेटरी। अब ये जो ऑप्टिकल एक्टिव सब्सटेंस हैं ये प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करते हैं, इसका मतलब क्या होगा, इनके बीच में कायरल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा।
किसके कारण ये प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करते हैं? ये कायरल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है, इसलिए उसको हम इनकी रोटेशन करते हैं। अब इनकी जो रोटेशन आती है वो रोटेशन जो है ये चलती है या तो डी और एल, डेक्स्ट्रो या फिर लीवो रोटेटरी। अब इनके पास ये जो डी है और एल है कॉन्फ़िगरेशन है, तो ये, ये जो डी और एल होंगे बेटा ये ऑप्टिकल आइसोमर्स होंगे। इनको हम बोलते हैं ऑप्टिकल आइसोमर्स ईच अदर। ये बिल्कुल एक दूसरे के बिल्कुल ऑप्टिकल आइसोमर्स होंगे and which are the non superimposable mirror image. और जो इनकी इमेज होगी वो होगी non superimposable, non superimposable mirror image. और जो ऑप्टिकल आइसोमर्स होते हैं बेटा, जो एक दूसरे के ये ऑप्टिकल आइसोमर्स हैं एक दूसरे के, इनको हम बोलते हैं बेटा Enantiomers. ये होते हैं Enantiomers होते हैं। डी और एल मतलब ये जो डेक्स्ट्रो और लीवो है ये दोनों के दोनों Enantiomers हैं। Enantiomers की बेटा क्या खासियत होती है, इनका boiling point, boiling point, melting point ये सारे का सारा सेम होता है, but they rotate in different directions. इनकी जो रोटेशन होती है वो डिफरेंट डायरेक्शन में होती है, वो सेम डायरेक्शन में नहीं होती है। तो Enantiomers क्या हो गए? Non superimposable which has the non superimposable mirror image of each other are called the enantiomers. Example है जैसे टार्टरिक एसिड है, C O O H, O H, ये बेटा एच, एच है, ये सी है और यहाँ पर ओ एच है, सी ओ ओ एच। जब इनकी मिरर इमेज बनेगी तो बेटा ये कुछ ऐसी होगी, ओ एच इस साइड में आएगा, ओ एच यहाँ एच आएगा और ये सी ओ ओ एच आएगा। नॉन सुपर इम्पोजेबल है। अब इसको उठा करके हम इसके ऊपर रखेंगे, बिल्कुल सेम होगा। ये होगा बेटा non superimposable mirror image and that is they are known as enantiomers. इन्हीं को हम Enantiomers बोल देते हैं। नेक्स्ट आते हैं बेटा आपके, नेक्स्ट आता है बेटा आपका रेसमिक मिक्सचर। रेसमिक मिक्सचर क्या होता है बेटा? Mixture containing two enantiomers, क्योंकि रेसमिक मिक्सचर से पहले एनेंशियोमर करना बहुत ज़रूरी था, which contain two enantiomers in equal proportion. मतलब रेसमिक मिक्सचर वो होते हैं जो दो इनेंशियोमर्स को इक्वल प्रोपोर्शंस में कंटेन करते हैं। जैसे मान लो दो कौन कौन से बेटा, एक डी एनेंशियोमर्स है, एनेंशियोमर्स ये क्या करता है, प्लस साइन होता है, क्लॉकवाइज रोटेशन होती है इसकी, और ये एल है लीवो है, एनेंशियोमर्स है बेटा, ये माइनस वन से लिखते हैं, और ये एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। इक्वल प्रोपोर्शंस का मतलब है फिफ्टी परसेंट हमने ये लिया, फिफ्टी परसेंट हमारे पास ये है, तो इसकी नेट रोटेशन क्या होती है, नेट रोटेशन है बेटा देखो एक क्लॉकवाइज है आपका फिफ्टी परसेंट ये क्लॉकवाइज घूम रहा है, और दूसरा वही जाके फिफ्टी परसेंट जो है एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो हमारी जो नेट रोटेशन है वो कितनी होती है, ज़ीरो होती है। Then it is a racemic mixture, मतलब जिनकी जो नेट रोटेशन ज़ीरो आ जाए वो रेसमिक मिक्सचर होते हैं। जैसे एग्जांपल में मैंने आपको एस एन वन में बताया था, जो एस एन वन का जो आपका मैकेनिज्म बनता था वो आपका बेटा रेसमिक मिक्सचर था, क्योंकि अगर लेफ्ट साइड से हम न्यूक्लियोफाइल अटैक करें तो वो लेफ्ट साइड में आएगा और दूसरे राइट साइड से अटैक करते थे वहाँ। और जो एस एन टू मैकेनिज्म था वो हमने देखा था इन्वर्जन ऑफ सिमेट्री बनता था, S N two inversion of symmetry आता था, मतलब उल्टी इमेज बनती थी वहाँ पर। ये था आपका रेसमिक मिक्सचर। और नेक्स्ट आते हैं बेटा डायस्टोमर्स, वो क्या होते हैं? नेक्स्ट आता है बेटा डायस्टोमर्स। डायस्टोमर्स क्या होते हैं बेटा? Stereo isomers which are not mirror image of each other, जिनकी आपस में एक दूसरे की मिरर इमेज बिल्कुल नहीं होती। जैसे एग्जांपल है बेटा C O O H, C O H, यहाँ पर एच है, ग्रुप एच और ये O H, C O H. और सेकंड है इसका डायस्टोमर्स क्या होगा, इसका डायस्टोमर्स ये होगा ओ एच, एच है, ओ एच, एच है और ये सी ओ एच। अब आप देख रहे हैं ये बिल्कुल भी इसकी कोई भी मिरर इमेज फॉर्म नहीं हो रही है। यहाँ ओ एच है, ये ओ एच है, अगर मिरर इमेज होती तो ओ एच जो है वो आपका यहाँ था। और इन दोनों को हम बोलते हैं diastereomers, means which are not mirror image of each other, ये एक दूसरे के इनकी कोई भी मिरर इमेज नहीं होती है। और लास्ट आपका कंपाउंड आता है बेटा, इसको हम बोलते हैं मीजो कंपाउंड।
Meso compound. Meso compound क्या होते हैं? विच डू नॉट शो, ये do not show optical activity, ये किसी भी तरह की ऑप्टिकल एक्टिविटी को शो नहीं करते हैं, बट इनकी एक कंडीशन होती है, but they have, they having plane of symmetry, इनमें सिर्फ और सिर्फ प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है। जैसे ये कंपाउंड है C O H, C O H, H है, ओ एच है, ये एच है और ये C O O H, again C H, ठीक है। ऑप्टिकल एक्टिविटी बिल्कुल शो नहीं करते है, लेकिन इनके पास प्लेन ऑफ सिमेट्री, ये वाली प्लेन ऑफ सिमेट्री है यहाँ से ये, ठीक है, ये सेम होंगे, ये सेम होंगे, तो ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आती है, इनको हम मीजो कंपाउंड बोलते हैं। तो ये थी आपकी स्टीरियो केमिस्ट्री। अब इसके बाद जो एस एन वन और एस एन टू हमने पढ़ी हैं, इनमें हमने हमारी इनका क्या क्या डिफरेंस है, कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो हमने एस एन वन और एस एन टू मैकेनिज्म पढ़े हैं। फर्स्ट है बेटा एस एन वन का तो हमने पढ़ा था कि इसका ऑर्डर फर्स्ट है। ऑर्डर फर्स्ट क्यों है? क्योंकि एक रिएक्टेंट जो है वो आपका यहाँ आपका रेट डिटर्मिनेंट स्टेप में आता है। एस एन टू मैकेनिज्म है, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है, टू रिएक्टेंट्स। आपकी S N one two step में है, एस एन वन ये आपकी वन स्टेप में चलती है। एस एन वन में कार्बोकैटायन और इंटरमीडिएट फॉर्म होते हैं, एस एन टू में कार्बोकैटायंस आर नॉट इंटरमीडिएट्स, यहाँ पर कार्बोकैटायन कोई भी इंटरमीडिएट नहीं होते हैं, ठीक है। और एस एन वन जो है ये बोथ बैक साइड और फ्रंट साइड जो है वो अटैक कर सकती है, ठीक है। और एस एन टू हमने देखा कि बैक साइड अटैक जो है न्यूक्लियोफाइल ज़्यादा जल्दी करता है। इसका रिएक्टिविटी का जो ऑर्डर आता है आपका एस वन का आता है बेटा three degree, two degree, one degree आता है, और इसका जो ऑर्डर आता है बेटा आपका one degree, two degree, three degree आता है। तो ये था बेटा ऑल अबाउट आपका S N one, S N one mechanism, stereochemistry, meso compound, racemic mixture, enantiomers, D L rotations, optical activity. ठीक है, गुड बाय, टेक केयर।